नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं cyra-LS tablet के बारे में। जैसे कि दोस्तों इसके उपयोग पेट में गैस बनने का कारण यूज किए जाते हैं। आइए अधिक विस्तार से जानते हैं कौन कौन सा कंडीशनों में आप इस cyra-LS tablet को उपयोग कर पाएंगे। यदि आपने अभी तक medicine with Swaraj YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर इसके ऊपर यूज किए गए इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें तो दोस्तों दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन उपयोग किए गए हैं। पहला रैबीप्राजोल 20 mg एंड दोस्तों दूसरा लेवोसल्पिराइड 75 mg। Friends, Systopic laboratories private limited company द्वारा इस cyra-LS tablet को मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं। अगर इसके मार्केट प्राइस के बारे में बात करूँ तो दोस्तों 10 टैबलेट का एक स्ट्रिप आता है जिसका MRP 118 रुपीज़ है और दोस्तों इसका जो एमआरपी है वो समय के साथ कम ज़्यादा होते रहते हैं। आइए जान लेते हैं कौन कौन सा कंडीशनों में आप इस cyra-LS tablet को उपयोग कर पाएंगे। जैसे कि दोस्तों इसके उपयोग पेट में गैस बनने का कारण यूज किए जाते हैं। इसके अलावा भी peptic ulcer, GERD, gastroesophageal of reflux disease, heartburn की समस्या, पेट भरा भरा सा लगना, यदि आप कुछ भी खाते हैं आपका खाना अच्छी तरह से डाइजेस्ट नहीं होता, इन कंडीशनों में भी इस cyra-LS tablet के उपयोग किए जाते हैं। अगर इसके डोसेज के बारे में बात करें तो दोस्तों एक एडल्ट व्यक्ति दिन में एक टाइम ले सकते हैं। और दोस्तों इस टैबलेट को आप खाना खाने का पहले उपयोग करें। अभी जान लेते हैं साइड इफेक्ट के बारे में। यदि आप इस cyra-LS tablet को लेते हैं क्या क्या आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों इसका ज़्यादातर साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन किसी किसी व्यक्ति को देखने को मिल जाती है, जैसे नोजिया, डायरिया, वीकनेस, पेट दर्द होना, वॉमिटिंग। यदि इनमें से किसी भी प्रकार साइड इफेक्ट आपको इस cyra-LS tablet को लेने के बाद देखने को मिलती है, इस टैबलेट को आप लेना तुरंत बंद कर दो और आपके नज़दीक किसी डॉक्टर से परामर्श करें। अभी जान लेते हैं प्रिकॉशन के बारे में। कौन कौन सा बातों को ध्यान में रखते हुए आपको इस cyra-LS tablet को लेना है। लेते समय इसका एक्सपायरी चेक कर ले, ओवरडोज इसे उपयोग ना करे। ये दोस्तों एक शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है। इस दवाई को लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट जरूर करें। प्रेगनेंसी लेडी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को भी इस cyra-LS tablet को कंज्यूम नहीं करना है। और दोस्तों ड्राइव करते वक्त भी आप इस cyra-LS tablet को उपयोग ना करें। उम्मीद करता हूं आपको cyra-LS tablet के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट में और एक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.